संसार के सभी प्रश्नों के उत्तर है। जितनी समस्याएँ हैं उतने ही समाधान भी है। समाधान का स्वीकार करना या नहीं, वह स्वयं पर निर्भर है। जब सर्वज्ञ की बात भी सर्वमान्य नहीं होती तो महाज्ञानी के प्रवचन प्रदेशी राजा को शीघ्र प्रतिबोधित कैसे कर सकते हैं? स्मरण रहे, समझाने का अधिकार है, मनवाने का नहीं। तीर्थंकर परमात्मा भी देशना देते हैं। किसी की मान्यता या किसी की श्रद्धा को पलटने की शक्ति उनके पास भी नहीं है। सूक्ष्म को समझना इसलिए कठिन है क्योंकि वह प्रत्यक्ष नहीं है, वह ढका हुआ है, इंद्रियों से परे है, जो आंख का नहीं अनुभव का विषय है, तर्क का नहीं चिंतन का विषय है। इसीलिए उसे पकड़ना आसान नहीं है। राजा प्रदेशी प्रयत्नशील है, तार्किक है एवं प्रयोग में विश्वास करता है। केशी श्रमण की बातों पर चिंतन भी करता है, तथापि उनके तर्क अभी शेष है। इसीलिए राजा प्रदेशी ने तर्क किया, हे मुनिवर, मैं आपका ध्यान इस ओर आकृष्ट कराना चाहता हूँ। मैं सत्य का खोजी हूँ, परंतु प्रयोग द्वारा बात को जमाना चाहता हूँ। ऐसा नहीं कि मैंने आत्मा की खोज नहीं की है, इसीलिए अभी भी मेरी जिज्ञासा आत्मा को जानने की है। मैं जीव को प्रत्यक्ष देखना चाहता हूँ, मगर आज तक एक भी प्रयोग में मुझे आत्मा के दर्शन नहीं हुए। सभी कहते हैं शरीर में आत्मा है तो वह दिखती क्यों नहीं? एक बार मेरे समक्ष ऐसे अपराधी को लाया गया जिसे देहांत का दंड प्राप्त था। मुझे शरीर में छिपी आत्मा को देखने की धुन थी, इसलिए मैंने उस अपराधी के दो टुकड़े किए। गौर से निहारा कि इसके शरीर में आत्मा कहाँ है। मुझे कहीं भी आत्मा दिखाई नहीं दिया। फिर मैंने उसके शरीर के चार टुकड़े किए, परंतु आत्मा नजर नहीं आया। इस तरह क्रमशः आठ दस टुकड़े करते करते मैंने उसके अंग उपांग को खंडित कर दिया, मगर उसके एक भी खंड में मुझे जीव दृष्टिगोचर नहीं हुआ।
अब आप ही बताइए, कहाँ है जीव? यदि वह शरीर से अलग होता तो इतने टुकड़ों के बाद कहीं तो दिखाई देता। इसलिए आप मेरी इस बात को स्वीकार करें, जीव और शरीर दोनों एक ही है, अलग नहीं है। यह सुनकर महाज्ञानी केशी स्वामी बोले, हे राजा प्रदेशी, मैंने तुम्हें कितने तर्क, दृष्टांत, आगम और अनुमान से समझाया, परंतु क्या तुमने नहीं मानने का प्रण लिया है? मुझे लगता है तुम भी उस मूढ़ कठियारे की तरह हो जो बात समझने को तैयार ही नहीं होता। तुम सोच रहे होंगे कौन है वह मूढ़ कठियारा, यानी वह लकड़हारा जिसके संग मैंने तुम्हारी तुलना की। अब सुनो उस मूढ़ कठियारे की कथा। एक बार कुछ कठियारे लकड़ी काटने जंगल में गए। वहां उन्होंने निश्चय किया, एक साथी भोजन बनाएगा, शेष सब लकड़ियां काटने का कार्य करेंगे। उस साथी को आटा, दाल आदि सामग्री देकर वे चले गए। उन्होंने ये भी कहा था, यदि अंगीठी के अंगारे बुझ जाए तो इस अरणी की लकड़ी से आग पैदा कर खाना बना लेना। कुछ देर बाद उस साथी ने देखा अंगारे बुझ चुके हैं, इसलिए उसने अरणी की लकड़ी को उठाया, उसे चारों ओर से देखा, किंतु कहीं आग नजर नहीं आई। फिर उसने लकड़ी के दो टुकड़े किए, फिर भी अग्नि कहीं से नहीं निकली। यूं उसने लकड़ी के खंड खंड कर दिए। हे राजा प्रदेशी, अब तुम भी अपनी महामूढ़ता को समझ गए होंगे। तुमने भी शरीर के खंड खंड करके आत्मा को देखना चाहा था, इसीलिए तुम्हें कहीं आत्मा नहीं मिली। जब उस कठियारे ने अन्य साथियों के आने पर अपनी बात कही तो वे बोले, भाई तुमने विवेक रहित श्रम किया। लकड़ी को काटने से अग्नि पैदा नहीं होती, घर्षण से पैदा होती है। अग्नि अरणी के लकड़ी में ही रहती है, मगर जब तक उसका घर्षण न करो वह प्रकट नहीं होती। लकड़ी को केवल रगड़ना था, किंतु तुमने तो खंड खंड कर दिए, फिर अग्नि कैसे पैदा होगी? हे प्रदेशी राजा, अरणी की लकड़ी में आग नहीं दिखती, इसका मतलब यह तो नहीं कि उसमें आग नहीं है।
आग अरनी में दिखती नहीं है मगर होती है। ऐसे ही शरीर में आत्मा दिखती नहीं मगर होती है। आंख से वस्तु नजर नहीं आती, इसलिए वस्तु नहीं है ऐसा मानना गलत ही है। इस कारण मैंने तुम्हें महामूढ़ कहा, क्योंकि तुमने शरीर के खंड खंड करके आत्मा को देखने का प्रयास किया। राजन, एक बात भीतर में अच्छी तरह संजो लो, आत्मा इन चमड़े की आंखों से नहीं दिखता क्योंकि वह अरूपी है। शरीर में आत्मा रहता है, उसके दर्शन करने हो तो चिंतन, मंथन और ध्यान के माध्यम से घर्षण करना होगा। यहाँ पर सूत्रधार का कथन है। आज के इलेक्ट्रॉनिक युग में आत्मा के प्रश्न को एक बार बाजू में रख दो, परंतु मन के अस्तित्व के बारे में विचार करके देखो, क्योंकि सभी बुद्धिजीवी मन के एग्जिस्टेंस को मानते हैं। तनिक सोचो, शरीर का ऑपरेशन करने पर कहीं भी मन दिखाई देता है? चाहे देह के किसी भी अंग उपांग की शल्य क्रिया करके देख लो, आपको न मन मिलता है, न बुद्धि और न सोच की रासायनिक प्रक्रिया। तथापि आत्मा के अस्तित्व पर ही संशय हमें क्यों होता है? क्या पावर हाउस से पावर का प्रवाह आना बंद हो जाए तो बल्ब जलेगा? बल्ब साधन है, उसके अंदर प्रकाश नहीं है। यदि पावर हाउस से कनेक्शन टूट जाए तो स्विच को चाहे कितना ऊपर नीचे करो, परंतु बल्ब नहीं जलेगा। ऐसे ही सारी शक्ति आत्मा की है, चाहे वह आंखों से न दिखे तथापि अनुभव में आती है। उसके लिए सम्यक ज्ञान चाहिए। यहाँ जिज्ञासुओं की जिज्ञासा हो सकती है, सारे क्रियाकलाप शरीर करे और अचिंत्य शक्ति का खिताब आत्मा को मिले, ये कैसी विडंबना है? समाधान तो यही है, ये विडंबना नहीं, वास्तविकता है। आज शरीर, मन, इंद्रियां, बुद्धि का जितना भी मूल्य है वह मात्र आत्मा के साथ है। आत्मा रूपी एक अंक हटा दो तो शेष शून्यों का क्या मूल्य? कभी सोचा? यदि शरीर ही मैं होता तो मैं और शरीर के बीच संबंध सूचक मेरा शब्द के प्रयोग की क्या आवश्यकता है? इसलिए यह दृढ़ विश्वास हो, मैं आत्मा हूँ, मैं देह नहीं हूँ। चाहे आत्मा आंख से न दिखे, किंतु उसकी शक्ति अचिंत्य है। इसे एक पौराणिक कथा से समझते हैं। एक बार आत्मा और मन में परस्पर क्लेश हो गया। मन ने कहा, सारी शक्ति मेरी है, इंद्रियां भी मेरी है, बुद्धि भी मेरी है। और तत्काल इंद्रियां और बुद्धि भी मन के पलड़े में बैठ गई। यूं सबने मिलकर आत्मा को चैलेंज किया, जो कुछ है हम ही हैं, तुम्हारी क्या शक्ति है? आत्मा ने शांत स्वर में कहा, उचित है, आप सब अपनी शक्तियां आजमा लो। सबसे पहले आंख एक महीने के लिए शरीर छोड़कर चली गई। पुनः आने पर उसने आत्मा से पूछा, मेरे बिना आपका गुजारा कैसे होता रहा? आत्मा ने कहा, ठीक वैसे ही जैसे एक अंधे व्यक्ति का होता है। पश्चात क्रमशः सबने अपनी शक्ति आजमा ली, किंतु शरीर बना रहा। अंत में आत्मा ने कहा, अब मैं शरीर से निकल रहा हूँ। सारे अंग एवं उपांग में हाहाकार मच गया। इंद्रियों को लगा हम शक्तिहीन हो रहे हैं। बुद्धि भी चकराने लगी। मन का सारा यंत्र विनष्ट होने लगा। तब सबने मिलकर एक साथ आत्मा को कहा, हमारे बिना आप तो रह सकते हैं, मगर हम आपके बिना नहीं रह सकते। इसलिए अरूपी आत्मा चाहे आंखों से न दिखे, किंतु उसकी महिमा को नकारा नहीं जा सकता। इसलिए आत्मा के एग्जिस्टेंस का स्वीकार करो, वह अनुभव का विषय है। एक बार उसका एहसास करके देखो। श्री राज प्रश्न संहिता ज्ञानार्थी को प्रबोध देती है। आत्मा पर श्रद्धा रखो। आत्मा पर श्रद्धा रखने से आत्मा की शक्तियां विकसित होती है। इसी से एक दिन आत्मा की अनुभूति होती है और मोक्ष मिलता है। आत्मा देह से भिन्न है, ठीक उसी प्रकार जैसे घी का पात्र एवं घी दोनों अलग-अलग वस्तुएं हैं। अन्यत्व भावना के तले ये आत्मा अनात्मा का भेद विज्ञान है। यही आत्म प्रतीति का राजमार्ग है।